नमस्कार मैं सूयश, आप देख रहे हैं मुवा खबर की खास पेशकश नेता जी का कहनामा भारत में लोगों को खुले में शौच करने का अलग ही मज़ा आता है कुछ लोग शौक में करते हैं, कुछ लोग मजबूरी में या तो फिर कुछ लोग होते हैं जो मज़े लेने के लिए करते हैं लेकिन मैंने ये सोचा कि क्या भारत एक पुरुष शौच प्रधान देश है मैं भारत में और पुरुषों को शौच प्रधान देश से इसलिए जोड़ रहा हूँ क्योंकि भारत में अधिकतर कई जगहों पर आप चले जाएए तो वहाँ पर लिखा वहाँ आप देख लेंगे कि दिवारों पर यहाँ पर शौच करना मना है यह कहीं नहीं लिखा रहता है कि पुरुष कर रहे हैं या फिर महिलाएं इसका उप्योग कर रही है लेकिन 99.99% पर आपको पुरुष ही खुले में शौच करते वे दिख जाएंगे महिलाएं नहीं दिखेंगी और इसे लिए मैंने सोचा कि क्या भारत एक पुरुष शौच प्रधान देश है हो सकता है कि कहीं शौच ना हो तो दिक्कत हो सकती है लेकिन उसके बावजूद भी कई एक ऐसी चीजे होती है अब देश में हमारे प्रधानमंतरी नरेंदर मोधी जी ने जब सोचता अभयां चलवाया तो पूरा देश उनके साथ चला सोचा कि हम सोचता का आवाहन करते हैं घरे घर में शौच बनने चाहिए और प्रधानमंतरी मोधी तो हमेशा किसे कहते आए जब वो मुख्यमंत्री थे तब भी, जब प्रधान मंत्री हैं तब भी कहते हैं कि भाईया पहले शोचाले, फिर बाद में देवाले, लेकिन इन सब के बीच में हिमांचल प्रदेश की सरकार ने कमाल का ही काम किया है, उस सरकार की बात मैं बाद में करूंगा, लेकिन हमारे देश में एक नेता है जो की चुनाव के दौरान घूम घूम कर ये कह रहेते हैं कि भाईया जैसे ही हम चुनाव जीच जाएंगे वैसे ही आपके अकाउंट में खटा-खट-खट-खट-खट-खट-खट-फट-फट-फट-पैसे आना शुरू हो जाएंगे महिलाओं को हम प देश चलाने के दौरान ये सब काम नहीं आते हैं देश चलाने के दौरान काम आता है आपका अनुभव आपकी महनत और साथी साथ इस देश के 150 करोड़ देशवासियों की सलहा हर व्यक्ति के पास अपनी अलग समस्या है तो सरकार का मतलब खट-खट-खट-फट-फट-फ ना जाने कहां से लाते हैं ये खट-खट-फट-फट-फट वाली बात देश की अर्थिव्योस्था मेरे हिसाब से तो इतनी अच्छी बिल्कुल भी नहीं है और निर्मला ताई ने तो एकदम अच्छी नहीं रखी है कि भईया आप अगर चुनाओ जीत जाते तो आप महि जौर हो जाती है हर दल इस बात को देखने की कोशिच करता है कि भईया जैसे ही चुनाओ आए वैसे हम लोक लभावन नीतियों के उपर काम करना शुरू करते हैं चुनाओ जीतने से पहले या फिर चुनाओ के दौरान जब इस देश के नेता जनता के बीच में जाते हैं य हम बसों की यात्रा को मुफ्त कर देंगे हम आपके लिए दवाईयां मुफ्त कर देंगे करना चाहिए अगर आपके पास पैसा है तो करिए लेकिन हिमांचल प्रदेश की सरकार ने तो कमाल का काम किया जब आप मुझे ये बात सुन रहे हैं और मैंने शौचाले से बात की शुरुवात की है तो हो सकता है कि जब अगर आप इस समय अपने शौचाले में हो और अगर मुझे सुन रहे हो तो नित्त करम करते वक्त हो सकता है कि आप रुख जाए या फिर अपने आप इस खबर को सुनने के बाद आपकी रुख जाए इसलिए क्योंकि जो खटा-खट फटा-फट का दावा और वादा कर रहे थे इनके नेता भी कुछ इसी तरह के से काम करते हैं पहले विक्रमादित्य सिंग ने कहा कुछ भी मूँ में आया बोल दिया अब इनके नेता ने कह दिया है इनकी सरकार ने इस बात का आवाहन किया कि भाईया आप इस देश में आप शोचाले पर टेक्स लगाने की बात कर रहे हैं, बात तो सही है, एक तरफ हमारे प्रदान मंत्री घूम घूम के कहते हैं कि भाईया, पहले शोचाले बाद में देवाले, अब भाईया जिनके घर में शोचाले है और शोच करने के लिए जाए तो उसके लिए भी अब टे देश में, ऐसा भी आएगा कि रास्ते में आप चल रहे हैं, आपने मूग खोल के सास ली, तो कहेंगे टेक्स दो, आपने खासा तो आपने बैक्टिरिया फ़लाया, उसके लिए भी टेक्स दो, टेक्स पर टेक्स लेते चले जाएंगे, लेकिन जब आता आती है कि भया हिस वस्त buenos के बाहर से जाराते हैं तो एक महिला ने उनका कॉलर पकड़ लिया, और कहा कि बताओ कि इस देश ने हमें क्या दिया, तो उन्होंने कहा कि इस देश ने और इस देश के आजादी ने आपको इतनी ज़ादा तो आजादी दी है कि आप इस देश के प्रधान मंतरी का कॉलर पकड़ के पूछ सकते हैं कि बताओ कि आपको आजादी ने क्या दिया आपको देश ने क्या दिया उस समय के राजनेता हुआ करते थे आपके राजनेता हैं इनसे जरा सा सवाल क्या पूछ लो वही आतो भड़क जाते हैं जिन बातों को ले करके हिमांचल प्रदेश की सरकार सामने आई उसको बाद में वापस भी ले लिया गया जो भी बात कहा गया उसके बाद अतरिक्त मुख्य सचीव जल शक्ती के कारयाले की मुल अधिसूचना में कहा गया जहां शहरी छेतर में कुछ प्रतिश्थान अपने स्वयम के जल स्रोत्रों और विभागों की सीव शुलक वसूला जाएगा ये बात हिमांचल प्रदेश की सरकार ने कही हाला कि उसी दिन जिस दिन इस बात को अधिसूचना के रूप में जारी किया गया उसी के तुरंत बाद शाम तक इस अधिसूचना को वापस ले लिया गया क्योंकि इसमें जो विवादासपत खंड थ उस पे कहा गया कि लोग बहुत जादा उग्र हो रहे हैं सवाल पूछ रहे हैं इसलिए ले ले लेना है हाला कि जो संशोधन किये गये उसमें शर्त संख्या तीन में ये डाला गया था जिसको बात में हटाते वे कहा गया कि ऐसी कुछ बात नहीं है सुक्विंदर सिंग सु अब देखिया आरोप लगाया है कि बारती जन्ता पाटी की सरकार थी तो नहीं ने कहा कि जो फाइफ स्टार होटल है बारती जन्ता पाटी ने उन होटलों पर भी किसी प्रकार का प्रम ही लगाया था उन लोगों को मुफ्त पानी दिया जा रहा था लेकिन जब हमारी सरकार आई तो इसके बाद हमें जंता के हितों के लिए काम करना था इसलिए हम ये प्रावधान ले करके आ रहे हैं मात लिया बात आपकी जब आपको ये पता था कि आपके राज्य में ये ये समस्या है तो आपको लोक लुभावन वादे करने को किस ने कहा था निता जी सुपिंदर जी ये सवाल आपसे ही पूछा जाता है कि जब राज्य में पैसा नहीं था जब आपको पता है कि आपका र रहती हो चाये Congress रहती हो जब भी चुनाओ आता है आप लोग लोग वहन बादे करना शुरू कर देते हैं जब जनता को देने की बारी आती है तो जनता के ही पैसे का इस्तमाल करके आप जनता को वापस देते हैं और फिर कहते हैं वहिया देखो सूट चमकाते हुए कि हमने जनता के लिए इतना कुछ किया है ना कमाल की बार ना तो बीजेपी ना तो कॉंग्रेस ना तो आम आपनी पार्टी ना तो समाजवादी पार्टी इस देश की कोई ऐसी रांदितिक पार्टी नहीं है जिसने बिना आपसे ना लिये आपके लिए फाइदा किया हो ये तो वही बात हो गई कि नीचे वाले जेब से आपके 500 रुपे निकलवाया जाता है उपर वाले जेब में 500 रुपे की जगा 50 रुपे रखा जाता है और फिर कहा जाता है देखो हमने तुम्हारा फाइदा करवाया है ना लेकिन ये फाइदा तो होता नहीं है आपको इस बात पर भरवित कर दिया जाता है कि 500 रुपे तो तुम्हारे जेब से निकाले ही नहीं गये हैं और 50 रुपे हम रख करके तुम को खतम किया गया जब विरोध प्रदर्शन शुरू हो गए जब इस देश में जो बिजेपी के लोग हैं वो प्रदर्शन करना शुरू कर दिये सवाल पूछना शुरू कर दिये तब उसके बाद यह सारी चीजें हुई अब रिजर्व बैंक की एक रिपोर्ट बताती है क्यो उनको चुनाओ जीतना था तो उन्होंने भी वादे लंबे चोड़े किये कि हम इस तरीके से आपको सत्ता में आएंगे तो यह फाइदा देंगे हम महिलाओं के लिए ये करेंगे हम युवाओं के लिए करेंगे कीजिए ना लेकिन पैसा कहां से लाएंगे इस बात का भी जबाब दे दीजे हमारे आपके पैसे का इस्तावाल करके आप किसी एक को जो निरबल है उसको बली दे रहे बल दे रहे हैं उसको आप और जो जिसके पास बहुत ज़्यादा है उससे आपसे लिया नहीं जाता है ये बात आम तोर पर उठती है, रिजर्व बैंक की रिपोर्ट बताती है कि हिमांचल में कॉंग्रेस की सक्ता आने से पहले मार्च 2022 तक 69,000 करोड रुपए का कम कर्ज था, उस समय बीजेपी हट रही थी और हिमांचल प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार आ रही थी 69,000 करोड ठीक है, लेकिन उसके सक्ता में आने के बाद मार्च 2024 तक ये संख्या बढ़ करके राज्यपे कर्ज हो जाता है 86,600 करोड रुपए, सोचिए कहां 2022 में 69,000 करोड और फिर वही संख्या बढ़ करके आ जाती है 86,600 करोड रुपए पर केवल इतना ही नहीं, मार्च 2025 तक हिमांचल प्रदेश की सरकार जो है उसका कुल करजा बढ़ करके 95,000 करोड के लगभग पहुच जाएगा या फिर हो सकता है एक लाग करोड के लगभग भी पहुच जाएगा जब 2002 में चुनाओ की सत्ता में वापसी कॉंग्रेस कर रही थी तो जनता के बीच में बड़े बड़े वादे किये गए बेतहाशा खर्च करने की बात कही गई खर्चा किया सरकार में आए अब खर्चा कर रहे है लेकिन यह आपको समझना होगा कि किसी भी राज्जी की मैं बात तो नहीं कर रहा लेकिन हमांचल प्रदेश की बात मुख्यता कर रहा हूं लेकिन सभी राज्य इससे छुपे नहीं है क्योंकि हर राज्य के उपर करजा है और हर राज्य के नेता अपने अपने तरीके से फालतू की बाते करते चलते हैं ताकि जन्ता को बेकूफ बनाया जा सके कि किस तरीके से उनसे पैसा निकाला जा सके अब हिमांचल प्रदेश की सरकार की अगर मैं बात करूँ तो 40 फीजदी उनके कुल बजट का जो पैसा है वो सेलरी और पेंशन में चला जाता है बीस फीजदी का जो खर्च है वो बयाज चुकाने में चला जाता है जो बयाज जो आपने कर्ज लेख रखा है उसका ब्यासदर होता है सुकु सरकार बिजली भी दिया जा रहा है जिसको लेकरके 1800 करूड रुपै का खर्च आता है सब करोडों में बात हो रही हो जाता है इन सभी खर्चों को अगर मिला दिया जाए तो इन से बाद 2022 में इनकी सरकार बनती है कुछ सीटों से ही बनी थी लेकिन आम तोर पर सबसे जादा हिमां को सिमित कैसे किया हिमांचल प्रदेश की सरकार अपनी जीडीपी का 5 फीजदी तक कर्च ले सकती थी लेकिन बीजेपी की सरकार जो की केंद्रे में बैटी हुई है उसने इस कर्ज को घटा करके 3.5 फीजदी तक ले आई और जिसके बाद पहले राज्य सरकार के अनुसार 14,500 करोर रुपए तक का उधार ले सकती थी लेकिन अब 9,000 करोर रुपए तक का ही कर्ज ले सकती है आरबियाई की रिपोर्ट बताती है कि हिमांचल पर 5 साल में 30,000 करोर का कर्ज बढ़ गया है अब 86,000 करोर का कर्ज है आने वाले समय में 1.1,700,000 करोर का भी खर्ज हो सकता है ये सोचने की बात है, अब नेता जो आपके बीच में आते हैं, जो आपके बीच में बड़े बड़े वादे करते हैं, सुकुंदर सिंग सुकु हो, चाहे विक्रमादित्य हो, चाहे राहुल गांदी हो, चाहे नरिंदर मोदी हो, चाहे केजरीवाल हो, चाहे अखलेश यादो यह सब होुए यह सभी नेता आप के बीच में आते हैं कि यह मैं फ्री में डूंगा जब मैं नेता जी का कहना मा कर रहा हूं और आपको सब के सामने नेता जी की बात को ढ Sóर था रहा हूं तो आपको एक बात और भी बताओंगा उन्हीं मैंता से पूछिएगा कि क्या फ्री में देने के बावजूद भी आपके घर में आपके बच्चे को अच्छे शिक्षा मिल रही है और जब प्रतिनीदी आपके द्वार पर आए तो उनसे पूछिएगा चाहे कोई भी हो कि भईया आपका बच्चा पढ़ता कहा है क्या इस देश मे सरकारी स्कूलों की विवस्था ठीक हुई है हिमांचल प्रदेश की जनता हिमांचल प्रदेश की कॉंग्रेस सरकार से इस बात को पूछे कि आप इतना जादा कर्ज लेते हो आप हमें इतनी चीजों को मुफ्त बाटते हो लेकिन क्या जो गाओं में गरीब बच्चे हैं ज केवल और केवल आप लोगों को लुभाने के लिए और चुनाओ जीतने के लिए किये जाते हैं इससे ना तो आपका भला होता है ना तो राज्य का भला होता है अगर कुछ देना ही चाहते हैं इस देश के नेता तो अच्छी शिक्षा दें और हिसाब दें बताएं कि भईय और अमीर होता चला जा रहा है गरीब और गरीब होता चला जा रहा है बीच में पिस रहा है तो मध्यमबर्ग क्योंकि उसी को सबसे ज्यादा टेक्स देना होता है इस देश की एक हार्ष रियालिटी बता रहा हूं इस देश का एक कड़वा सच बता रहा हूं कि जिनके पास पैसा है वो करज लेने के बाद इस देश को छोड़ करके भाग भी जाते हैं तो उनके उपर कोई कारवाई नहीं होती है लेकिन मध्यमबर गिये अगर करज लेता है तो अगर चुका भी नहीं पाता है तो उसके कब घर में रखा हुआ मंगल सूत्र भी बिख जाए बैंक वा चैतना से नहीं समझ सकते हैं कि आपको क्या जरुवत है अगर आपको अच्छी शिक्षा मिले और अगर आपके घर में अच्छी नौकरी हो तो पांच किलो राशन की जरुवत आपको नहीं पड़ेगी और दूसरी तरह इस देश में प्रधान मंतरी घुम घुम के कहते हैं कि मैं 80 करोड लोगों को मुफ्त राशन बाट रहा हूं तो दूसरी तरफ कहते हैं कि भाईया हमने इतने 25 करोड लोगों को गरीबी रेखा से उपर उठा दिया है जब इस देश में 80 करोड लोग आज भी मुफ्त राशन के पीछे बाग रहे हैं तो इस देश से गरीबी द एक हैं जो बोल रहे हैं तो शांती नहीं हो पा रहे हैं अब जिन्हों ने बोलना शुरू किया है तो अनाप शनाप खटाखट फटाफट जो आ रहा है सब बोलते चले जा रहे हैं बोलने से याद आया कि इस देश में व्यक्ति का नाम है यति नर्सिम्हानन कमाल के व्यक्ति हैं इनको देखा है आपने लिजे देख लिजे पहले अगर आज जलाना है जो कुछ भी बोलते हैं कुछ भी सोचते हैं इनके हिसाब से इस देश में मुसल्मानों को होना ही ने चाहिए ये बहुत बड़े धर्म के जानकार है बोलने से मेरे को याद आया कि कुछ भी नेता कुछ भी बोल करके निकल जाते हैं इने नेताओं के द्वारा पाले जए कुछ ऐसे छिट पुट लोग हैं हुलक चुलू, इनका नाम मैं दे रहा हुलक चुलू, यह ऐसे हुलक चुलू हैं जो नेताओं के साथ खड़े होते हैं, फोटो खिचवाते हैं और फर्स क्लास जंता के बीच में जा करके बताते हैं, भया हम इन से मिले हैं, हम इने जानते हैं, और फरजी ट्रेलर बातना ऐसे लोग आपको बहुत ज़्यादा सड़कों पर घुमते वे जाएंगे, इसी सड़कों पर घुमते वे एक विक्ती का नाम है यतिनरसिम्मानन, यह अपने आपको बहुत बड़े गुरु समझते हैं सनातन धर्म के, इनको अपने अंदर की यह पतानी आत्मस्पूर्णा कैसे हो गई है कि यह बहुत बड़े गुरु और संत ज्यानी हो चुके हैं यतिनरसिम्मानन, इनको देखने के बाद तो मुझे रम्मी रेड़ी की आदा आ जाती है, सन 1990-2000 के दर्शक में बॉलीवुड के एक बहुत बड़े विलन हुआ करते थे, वही विलन आज वापस ल बयान देते हुए कि भया रावण की पूजा करो, रावण को जलाया मत करो, आपकी बात मैंने मान ली, आपने कहा कि मेगदूत को आप क्यों जलाते हो, मेगदूत बहुत अच्छा आदमी था, आपकी बात मैंने मान ली, रावण की आप पूजा करने का आवाहन कर रहे हो, तो भया मान लिया, सही बात भी है, इस धर्ती पे उस समय रावन से बड़ा ग्यानी कौन था, सबसे ज्यादा ग्यानी था, रावन को तो हराया उसके एहंकार ने, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि नियती ने ऐसा कुछ सोच रखा था, कि जो कुछ भी हमारे सनातन धर में बनाया ग जाती हैं, और किस तरीके से हमारा आधार बनने के बाद हमें जीवन में कुछ अठा करने का प्रेणा दे जाती हैं, यही हमारे सनातन धर्म में हमें सिखाया है, और शुरू से हम सीखते आए हैं, लेकिन इनके सनातन धर्म की परिभाशा ही कुछ और है, इनके हिसाब सो मार दो काट दो जला दो अब इन्हों ने पैगंबर मुहम्मद को कहा कि अगर किसी को जलाना चाहते हो नवराती चला है तो रावन को मत जलाओ बलकि पैगंबर मुहम्मद को जला दो बताइए ये कुछ कहने की बात है ये वही नतीरितनसिमानन्द है जिनके हिसाब से एपी जे अबदुलकलाम जो की मिसाइल मैन ओफ इंडिया है जो इस देश में लाखों छात्रों को आगे बढ़ाने के लिए काम करते आए जिनकी जीवन शैली एक ऐसी रही जिसोंने लाखों युवाओं को प्रेरित किया उसको कहते हैं कि ये लोग जहादी है इन्होंने पा करता हूं कि कृपया भारत में आए और ऐसे लोगों के उपर रिसर्च करें और देखें कि दिमाग में कितना कुड़ा भरा हुआ है और कितनी नफरब भरी हुई है कि कुछ भी बोल देते हैं हाला कि मैं सनातन के बारे में भी आपसे शास्त्रात करने को तयार हूँ वन आपके उपर ऐसी टिपड़ी करके इस देश में और इस समाज में दोश फैलाना जाते हैं मैंने अपनी पहले वीडियो में भी कहा हुआ है कि जो सिस्टम बनता है उस सिस्टम की जवाब देही केवल एक जगा जाकर के सिमित होती है और वैसे ही ये जवाब देही केवल और केवल एक व्यक्ति को है ऐसा कुछ इस देश में हो रहा है जो सबसे उपर बैठा हुआ है उसने छूट दे रखी है कि कुछ भी गलत करो तुम आंको कुछ भी नहीं होगा आम तोर पर भाया इनके खिलाफ F.I.R. दर्ज कर ली गई है लेकिन क्या ही होगा इस देश में कोई क अगर जीवित रहे सजा समय पे मिली तो बहुत अच्छा नहीं मिली तो अभी बहुत अच्छा किसी को क्या फर्क पड़ता है पर्क पड़ता है आपके बच्चों पर पड़ता है हमारे पर पड़ता है इस समाज पर पड़ता है और एक एक बात जो कही जाती है उसका में दूसरे सबसे बड़ा धर्म अगर कोई भी कहीं प्रैक्टिस किया जाता है तो वो इसलाम धर्म है मुसलमान धर्म है उसके बावजूद भी आया पाइसा कुछ बोल दे रहे हो इसके पहले नुपुर शर्मा ने भी एक बयान दिया था जिसको ले करके बीजेपी ने उनस स्थिर बुद्धी मुनिरू यच्चते जिसके लिए सुख और दुख एक समान होता है जो स्थिर बुद्धी वाला होता है जो हमारे और आपके साथ कदम से कदम मिलाकर किचले जिसके लिए ना कोई खुशी हो ना कोई गम हो वही एक सिद्ध पुरुष ज्यानी संत महात् गीता में कही गई है यह पार्ट की लाइन यही मैं आपको बता रहा हूं अपने बच्चों के भी समझाइए और गीता पढ़ने के लिए प्रेरित्मी कीजिए मौवा खबर में आज के लिए बस इतना ही देश-दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए मौवा खब खब बस्वार